नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इकोनॉमी की सीरीज़ में। इकोनॉमी में हम लोग बैलेंस ऑफ पेमेंट देख रहे थे, भुगतान संतुलन की सीरीज़ देख रहे थे, जो external sector यानी वैदेशिक क्षेत्र का हिस्सा था। उसमें हम लोगों ने शुरुआत में देखा था कि इन्वेस्टमेंट क्या होता है। अभी लास्ट वीडियो में हम लोगों ने निवेश देखा था, क्योंकि जब तक हम निवेश नहीं समझ पाएंगे तब तक हम ये नहीं समझ पाएंगे कि बैलेंस ऑफ पेमेंट काम कैसे करता है। तो हम लोगों ने उसकी सिर्फ परिभाषा जानी थी, external sector क्या होता है वो जाना था, ट्रेड कैसे करते हैं वो जाना था, और निवेश के बारे में हमने सामान्य जानकारी ली थी कि निवेश क्या है, कितने प्रकार का होता है। फिर उसके बाद हम लोगों ने कुछ पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट समझा था। इससे पहले कि हम लोग और आगे बढ़ें, हम capital market पर चर्चा करना चाहेंगे। शॉर्ट में ही करेंगे, हालांकि इसे डिटेल्ड किसी लेटर वीडियो में करेंगे, बाद वाले वीडियोज़ में, लेकिन अभी हम संक्षिप्त रूप से समझना चाहेंगे, क्योंकि capital market समझेंगे तभी हम समझेंगे बैलेंस ऑफ पेमेंट के कुछ गूढ़ फंडे जो कि बहुत ही कॉम्प्लेक्स इशू समझे जाते हैं, जटिल। यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए चलते हैं हम अपने इशू पर, capital market पर चर्चा करते हैं। Capital market पर चर्चा करें उससे पहले हमारे लिए ये समझना आवश्यक है कि financial market क्या होता है। हिंदी में बोलें तो वित्तीय बाजार क्या होता है। वित्तीय बाजार, देखिए, वित्तीय बाजार एक ऐसा मार्केट प्लेस होता है। कैसा मार्केट प्लेस? ऐसा मार्केट प्लेस। कैसा? ऐसा मार्केट प्लेस जहां financial instrument की ट्रेडिंग होती हो, यानी जहां वित्तीय प्रपत्र, financial instrument की हिंदी होती है वित्तीय प्रपत्र, यानी जहां वित्तीय प्रपत्र की खरीद बिक्री होती है उसको बोलते हैं financial market. ठीक है, यानी ऐसा कोई भी मार्केट प्लेस जहां वित्तीय प्रपत्रों की खरीद बिक्री होती है उसे financial market कहते हैं। लेकिन सवाल अब ये उठता है कि financial instrument या वित्तीय प्रपत्र क्या होते हैं। देखिए, वित्तीय प्रपत्र जनरली किसी भी दो पार्टीज के बीच में एक मॉनेटरी कॉन्ट्रैक्ट होता है। जैसे आप बैंक से चेक लेते हैं, आपके पास चेक बुक होती है, तो चेक बुक एक्चुअल में है क्या? चेक बुक जो होती है वो आपके और बैंक के बीच में एक समझौता है, एक कॉन्ट्रैक्ट ही तो है। क्यों? क्योंकि आप बैंक और आप में ये समझौता है कि देखो भाई, ये कागज़ लेके आएगा कोई तो पैसे देने पड़ेंगे और ऐसे ऐसी शर्तें हैं, तो एक कॉन्ट्रैक्ट ही तो है, क्योंकि चेक कोई पैसा नहीं है ना, मुद्रा तो है नहीं, करेंसी तो है नहीं, चेक चेक एक कॉन्ट्रैक्ट है। तो चेक क्या हुआ? एक वित्तीय प्रपत्र हुआ, यानी वे सभी डॉक्यूमेंट्स जिनकी ट्रेडिंग की जा सकती है, जिनका लेन देन कर सकते हैं हम लोग, उनको financial instrument या वित्तीय प्रपत्र कहते हैं। ठीक है, दूसरी विशेषता वित्तीय प्रपत्रों की क्या है? दूसरी विशेषता यह है कि ये फिन मार्केट यानी financial market में ट्रेडेड हो सकते हैं, यानी इनका व्यापार किया जा सकता है। जैसे आप अपना चेक काट के दूसरे को दे सकते हैं तो दूसरा भी आपके बैंक अकाउंट से चेक के माध्यम से पैसे निकाल सकता है। तो क्या है ये? वित्तीय प्रपत्र ही तो है। यानी financial market वो मार्केट है जहाँ वित्तीय प्रपत्र ट्रेड किए जा सकते हों और वित्तीय प्रपत्र क्या होते हैं? दो पार्टीज के बीच समझौता होता है और ये financial market में ट्रेड आसानी से किए जा सकते हैं, ट्रेडेड किए जा सकते हैं बहुत ही आसानी से। अब देखते हैं कि उदाहरण कौन-कौन से हैं वित्तीय प्रपत्रों के। तो जैसे मैंने बताया कि चेक है, तो चेक एक उदाहरण है। दूसरा बॉन्ड है, हम लोग इनकी चर्चा करेंगे निश्चित ही आगे आने वाली वीडियोस में। चेक है, बॉन्ड है, डिबेंचर है, शेयर है, डेरिवेटिव्स हैं। तो ये कुछ ऐसे एग्जाम्पल हैं जिन्हें हम लोग वित्तीय प्रपत्र कहते हैं। ठीक है, तो financial instrument अर्थात इन सब की खरीद बिक्री होती रहती है और इनकी जहां खरीद बिक्री इस मार्केट में होती है उसी को हम लोग financial market कहते हैं। अगर सिंपल अर्थों में समझना चाहें तो वो मार्केट जहां फाइनेंस का काम होता है, लेन देन होता है, वो financial market कहलाती है। चलिए, यानी financial market में हम लोगों ने ये देखा कि financial instrument की ट्रेडिंग होती है। फिर उसके बाद देखा हमने कि financial instrument क्या होते हैं। फिर अब देखते हैं हम लोग कि एक्चुअल में financial market के कौन-कौन से घटक हैं, इसके कितने घटक हैं, कितने कंपोनेंट होते हैं। तो देखें कि financial market के होने को तो कई घटक हो सकते हैं, लेकिन मुख्य रूप से चार घटक माने जाते हैं। नंबर एक मनी मार्केट, नंबर दो capital market. Capital market के दो हिस्से होते हैं, एक को बोलते हैं प्राइमरी मार्केट और दूसरे को बोलते हैं सेकेंडरी मार्केट। यानी प्राइमरी मार्केट और सेकेंडरी मार्केट जब भी आप नाम सुनेंगे तो आपका अर्थ समझना चाहिए कि ये capital market से संबंधित हैं। दूसरा है फॉरेक्स, सॉरी तीसरा है फॉरेक्स मार्केट। फॉरेक्स मार्केट का सम, मतलब होता है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व से, यानी जहां फॉरेन एक्सचेंज की फॉरेन करेंसी का एक्सचेंज किया जाता हो, यानी कि जहां विदेशी मुद्रा का लेन देन होता हो, उसे फॉरेक्स मार्केट कहते हैं। चौथा है डेरिवेटिव मार्केट्स। डेरिवेटिव मार्केट्स क्या होता है, ये थोड़ा दिक्कत है, हम लोग जस्ट समझेंगे अंत में जब ये वीडियो समाप्त होगी तब बिल्कुल समझेंगे डेरिवेटिव्स एक्चुअल में होते क्या हैं। अभी फिलहाल इतना समझिए कि financial market है, financial market में financial instrument की ट्रेडिंग होती है और financial market के मुख्य रूप से चार घटक हैं। एक को कहते हैं मनी मार्केट, दूसरे को कहते हैं capital market, तीसरे को कहते हैं फॉरेक्स मार्केट और चौथे को कहते हैं डेरिवेटिव मार्केट। ठीक है, अब भारतीय हम लोग भारत के financial market में देखते हैं, वो तो नॉर्मल बात थी। हम देखते हैं इंडिया के financial market में विशेष क्या है। तो इंडिया के financial market को हम लोग तीन भागों में बांट सकते हैं। Capital market, जिसे सिक्योरिटी मार्केट भी कह सकते हैं। Capital market या पूंजी बाजार को भारत में जो रेगुलेट करता है या पूंजी बाजार में जो मुखिया बन के बैठता है वो है भारत का सेबी, ठीक है। ऐसे ही भारत में मनी मार्केट, मुद्रा बाजार, तो मुद्रा बाजार का जो मुखिया बन के बैठता है वो होता है आरबीआई, ठीक। ऐसे ही एक ऋण बाजार है, तो इस ऋण बाजार को आरबीआई और सेबी दोनों मिलकर के कंट्रोल करते हैं। बाकी के और भी बाजार हैं, कई तरीके के बाजार हो सकते हैं। अब जैसे ऐसे समझ सकते हैं हम लोग किसी बाजार को भैंस बाजार बोल सकते हैं, किसी को गाय बाजार बोल सकते हैं। तो जहाँ भैंस बेची जाती है वो भैंस बाजार, जहाँ गाय बेची जाती है वो गाय बाजार। तो जहाँ जैसे जैसे financial market के इंस्ट्रूमेंट जैसे जैसे होंगे वैसे वैसे हम बोल सकते हैं। जैसे अगर हम बॉन्ड की ट्रेडिंग कर रहे हैं तो बॉन्ड मार्केट हो जाएगी, डेरिवेटिव की ट्रेडिंग ट्रेडिंग कर रहे हैं वहाँ तो डेरिवेटिव मार्केट हो जाएगी। अगर हम डिबेंचर की ट्रेडिंग कर रहे हैं तो डिबेंचर मार्केट हो जाएगा। अगर हम शेयर की ट्रेडिंग कर रहे हैं तो शेयर मार्केट हो जाएगा। अगर हम स्टॉक की शेयरिंग कर, स्टॉक की मार्केटिंग कर रहे हैं तो स्टॉक मार्केट हो जाएगा। तो कोई भी ऐसी टाइप तो कई हो सकते हैं, लेकिन इंडिया में जो मुख्य रूप से जो तीन का प्रचलन ज़्यादा है, कौन कौन से तीन प्रचलन ज़्यादा है? एक है capital market, जिसे हम सिक्योरिटी मार्केट भी कह सकते हैं, प्रतिभूति बाजार, देखेंगे प्रतिभूति क्या होती है। दूसरा है मनी मार्केट, जिसे आरबीआई रेगुलेट करता है, और तीसरा है डेट मार्केट, जिसे दोनों मिलकर के रेगुलेट करते हैं। समझ में आया होगा इतना सा, उम्मीद है। अब देखते हैं कि एक्चुअल में सिक्योरिटी होती क्या है, ठीक है। एक एक शब्द समझने की कोशिश कीजिएगा, तभी आप आगे की चीज़ें समझ पाएंगे, नहीं तो मामला बहुत उल्टा पड़ जाएगा। Securities क्या होती हैं, देखिए Securities, पहली बात तो यह है कि जो Securities होती हैं वो financial instrument का एक प्रकार होती हैं, ठीक है। यानी Securities या प्रतिभूतियां होती हैं वो क्या होती हैं, वो वित्तीय प्रपत्र ही होते हैं, ठीक। Securities का अर्थ से आपको क्या समझता है, वो सिक्योरिटी वो नहीं जो कॉलोनी के चौराहे पे खड़ा कर दिया जाता है ये सिक्योरिटी गार्ड, वो वो गार्ड है, वो सिक्योरिटी नहीं। यहाँ वो सुरक्षा वाला मामला नहीं है। इकोनॉमिक्स में Securities का मतलब कुछ अलग होता है। सिक्योरिटी का मतलब होता है ऐसा कोई financial instrument, ऐसा कोई वित्तीय प्रपत्र जिसके साथ कुछ प्रोटेक्शन जुड़ा हुआ हो। जैसे मान लीजिए किसी company ने शेयर जारी किए, किसी company ने शेयर जारी किए और आपने शेयर खरीद लिया, और शेयर खरीद लिया, बाई चांस company भी डूबी, आपका शेयर भी डूब गया, आपको कुछ नहीं मिला। यानी कुल मिला के बोलते ना गांव वाली भाषा में, बाबा जी का घंटा मिल गया, कुछ नहीं मिला। अब कुछ नहीं मिला तो क्या होगा, आपको कोई प्रोटेक्शन ही नहीं था, आपके पास कोई सिक्योरिटी नहीं थी, तो उस उस शेयर को हम सिक्योरिटी नहीं कह सकते। सिक्योरिटी का मतलब है कुल मिलाकर के जिससे आपको संरक्षण हो लास्ट में। कब संरक्षण हो? बाई चांस यदि उस company का या कोई जो सिक्योरिटी जिसने जारी की है या कोई पत्र, ऋण पत्र जारी किया है, डिबेंचर जो भी वगैरह उसने जारी किया हो, उसके साथ कुछ सिक्योरिटी हो। जैसे ऐसे समझें क्या है, जैसे आप बैंक से लोन लेने जाते हैं, बैंक से लोन लेने जाते हैं तो एक्चुअल में क्या होता है कि बैंक आपके क्या क्या रखवा लेता है, ज़मीन के कागज रखवा लेता है, ठीक है। तो एक्चुअल में वो मॉर्टगेज कहलाती है, वो तो वो गिरवी कहलाता है। तो गिरवी रखता है वो सिक्योरिटी के रूप में, किसके रूप में? सिक्योरिटी के रूप में रखता है, ठीक है।
अब बाई चांस इस गिरवी को ही हम सिक्योरिटी बोल सकते हैं, क्योंकि बाई चांस अगर तुम लोन डिफ़ॉल्ट करके आपने लोन चुकाया नहीं तो आपकी ज़मीन को बेच करके वो कुछ ना कुछ वसूली ज़रूर कर सकता है। तो कुछ इसी टाइप की, जैसे किसी company ने बॉन्ड जारी किया, ऐसे समझें किसी company ने बॉन्ड जारी किया और वो company डिफ़ॉल्ट कर गई, वो company ही डूब गई, तब उस बॉन्ड के पीछे अगर कोई संपत्ति रखी होगी तो आप उस बॉन्ड के पीछे जो संपत्ति रखी उसको बेच सकते हैं। तब ये बॉन्ड क्या कहलाएगा? तब तो ये बॉन्ड सिक्योरिटी की श्रेणी में आएगा, क्योंकि क्योंकि इस बॉन्ड में सिक्योरिटी मिली हुई है आपको, अदरवाइज ये सिक्योरिटी नहीं कहलाएगा। तो सिक्योरिटी क्या है? कुल मिला के जो सिक्योरिटी होती हैं वो financial instrument ही होते हैं, वित्तीय प्रपत्र ही होते हैं, प्रतिभूति जो होते हैं वो वित्तीय प्रपत्र ही होते हैं, लेकिन कुछ प्रोटेक्शन उनको हासिल होता है यदि बाई चांस company दिवालिया होने की स्थिति में आ जाए या लिक्विडिटी रिस्क आ जाए वहाँ, यानी वो खतरे में हो, उसको company को बेचना ही पड़ जाए, तो कुछ पैसा आपको मिल जाए जिससे कि आपने जो लगाया था आप उसमें ना जाएं, किसमें, आत्महत्या वाली स्थिति में बहुत से लोग मर जाते हैं ना। हाँ ठीक है। अब हम देखते हैं एक्चुअल में कि securities के टाइप कितने होते हैं। तो सिक्योरिटी मूल रूप से तीन टाइप की होती हैं, debt security, equity security, derivatives. ठीक है, हमने देखा क्या financial market वो है जहां financial instrument की खरीद बिक्री होती है। Financial instrument क्या होते हैं वो लोगों हमने वो हम लोगों ने देखा। अब financial instrument में ही सिक्योरिटी क्या है, तो सिक्योरिटी भी हम लोग देख रहे हैं। तो सिक्योरिटी तीन टाइप की होती है, debt security, equity security, derivative security. Debt माने ऋण प्रतिभूतियाँ, इक्विटी मतलब समता अंश प्रतिभूतियाँ, डेरिवेटिव्स मतलब डेरिवेटिव्स ही होता है। ठीक है, इनको व्युत्पन्न बोल सकते हैं हिंदी में। डेट सिक्योरिटी क्या होती है, यानी जो company, जो company आपसे ऋण ले और उस, जैसे मान लीजिए कि company एक ए नाम की company है, कौन से नाम की company है, ए नाम की company है। इस ए नाम की company ने आपसे ऋण लिया और आपको बॉन्ड जारी किया, इसने इसने बॉन्ड जारी किया, कहा कि भाई तुम हमसे बॉन्ड खरीद लो, हम तुमको इंटरेस्ट भी देंगे यानी ब्याज भी देंगे, बाद में तुम्हारा चुका भी देंगे। ठीक है, चलिए आपने खरीद लिया, खरीद लिया तो company ने एक्चुअल में ऋण ही तो लिया है आपसे, ऋण लिया है ना, ऋण लिया है। और अगर इस बॉन्ड बाई चांस company डूब जाए और आपको इस बॉन्ड के बदले कुछ मिल जाए बाद में, तो ये सिक्योरिटी भी हो जाएगा। तो क्या हुआ, बॉन्ड क्या हुआ फिर, बॉन्ड फिर डेट सिक्योरिटी हुआ, क्योंकि बॉन्ड के माध्यम से company ने ऋण लिया था और आपको और उस बॉन्ड को थोड़ी सिक्योरिटी हासिल है, डूबेगी तो बॉन्ड से पैसा कुछ मिल सकता है, तो डेट सिक्योरिटी हो गया। यानी डेट सिक्योरिटी वो हैं जो जिन ऐसे पत्र होते हैं या ऐसे financial instrument होते हैं जिनसे company ऋण तो ले सकती है, लेकिन आपको भी कुछ ना कुछ सिक्योरिटी ज़रूर हासिल होती है। ठीक है, ऐसे ही होता है इक्विटी सिक्योरिटी, यानी कुल मिलाकर के बोले तो इक्विटी का मतलब होता है समता प्रतिभूति, ठीक है। इसके अंतर्गत शेयर और कॉमन स्टॉक को शामिल करते हैं। ये बहुत प्रीलिम्स के क्वेश्चन है, बाई चांस इतना पूछा नहीं जाएगा खैर, लेकिन फिर भी आप समझते रहें। और डेरिवेटिव्स, जो डेरिवेटिव्स होता है वो चार प्रकार का होता है। कितने प्रकार का? चार प्रकार के। फॉरवर्ड डेरिवेटिव्स होते हैं, फ्यूचर डेरिवेटिव्स होते हैं, ऑप्शन डेरिवेटिव्स होते हैं और स्वैप डेरिवेटिव्स होते हैं। आपने क्रेडिट स्वैप सुना होगा या करेंसी स्वैप का नाम सुना होगा। ये सब क्या है हम लोग चर्चा करेंगे जस्ट आगे वाली वीडियोज़ में, ठीक है। तो कुल मिलाकर के जो सिक्योरिटी होती है वो तीन तरह की होती हैं, debt security, equity security, derivatives, ठीक है। अब हम लोग ये देखते हैं एक्चुअल में कि company, कोई भी company होती है वो फंड कैसे लेती है, fund raising by companies, company fund कैसे लेती हैं। तो हम फंड रेजिंग तो बाद में देखेंगे, इससे पहले हमको ये समझना पड़ेगा एक्चुअल में कि company क्या होती है। तो देखते हैं company क्या होती है। Company, पहली बात तो यह है कि company एक संगठन होती है, एक ऑर्गेनाइजेशन होती है, ठीक है, जो किस लिए गठित की जाती है, वो फॉर्म की जाती है किस लिए, चलाने के लिए, कंडक्टिंग करने के लिए। क्या चलाने के लिए? बिजनेस चलाने के लिए। कहाँ? एट अ लार्ज स्केल, यानी ऐसा कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो इस उद्देश्य से गठित किया जाता है कि हम बड़े स्तर पर बिजनेस चलाएंगे, उसे कहते हैं हम लोग company, ठीक है। और company की खास बात क्या है कि वह सेपरेट लीगल एंटिटी होती है। सेपरेट लीगल एंटिटी का मतलब यह है कि यदि आपकी company की गाड़ी से कोई भैंस मर गई या घोड़ा मर गया तो केस आप पर नहीं लगेगा, आपकी company पर लगेगा। आपकी company एक लीगल पर्सन समझी जाएगी, ठीक है। तो company होती है वो ऑर्गेनाइजेशन होती है जो क्या करती है, वो चलाती है, क्या चलाती है, बिजनेस चलाती है। कहाँ चलाती है? एट अ लार्ज स्केल, बड़े स्तर पर बिजनेस चलाने वाले संगठन company कहलाते हैं। और उनकी एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, ठीक। और क्या है, और उनकी एक मोहर होती है। जैसे आप किसी पद पर पहुंचते हैं तभी मोहर होती है, बाकी जियो company है तो जियो की एक अलग मोहर होगी जिस पे जियो लिखा होगा, ठीक है। तो ऐसा संगठन जो सेपरेट लीगल एंटिटी हो, यानी जो अलग से विधिक अस्तित्व रखती हो, आपसे भी अलग। भले जैसे मान लीजिए कि आप हैं, आपका नाम है, आपका नाम राम है, ठीक है, आपने company बनाई और आपकी company का नाम है सीता, ठीक है। अब आपकी, आप तो ये अगर मान लीजिए कि जैसे कि आपकी गाड़ी है, गाड़ी को आप चला रहे हैं और गाड़ी है लेकिन इस company के नाम है, गाड़ी इस company के नाम है और उस company और इस गाड़ी से एक्सीडेंट बाई चांस हो जाए, होना ऐसा होना नहीं चाहिए, बाई चांस अगर हो जाए तो केस आप पर नहीं लगेगा, केस आपकी company पर लगेगा। ये बात अलग है कि company ही आपकी हो, company की तरफ से आपको केस लड़ना पड़े, लेकिन company और आपको अलग समझा जाएगा। आप दो अलग व्यक्ति हैं, आप एक नेचुरल पर्सन हो, जबकि ये company जो है वो आर्टिफिशियल पर्सन है। क्यों? क्योंकि आपको भगवान ने बनाया है और company को आपने बनाया है। हालांकि राम सीता नहीं बना सकता, लेकिन सीता नाम की ही company है ना, ये बात अलग है, ठीक। तो company और व्यक्ति अलग अलग व्यक्ति होते हैं।
आगे हम और भी डिस्कस करेंगे इसके बारे में। अभी फ़िलहाल सामान्य रूप से इतना समझिए, company क्या होती है? Company ऑर्गेनाइजेशन होती है, उसकी सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, यानी विधिक अस्तित्व होता है, और इसकी एक सामान्य मोहर होती है, कॉमन सील होती है। Company एक्ट 2013 कहता है company के बारे में कि company क्या है। Company एक्ट 2013 के अनुसार company वो है जो या तो इस एक्ट के तहत गठित की गई हो वो company, या पुराने company लॉ के तहत गठित की गई हो। अब पुराने company लॉ, क्या पुराने भी company लॉ हैं? हाँ बिल्कुल company लॉ हैं। एक company अधिनियम 1956 था, ठीक है, तो company अधिनियम 1956 के तहत जो company गठित की गई होगी उसको भी इस एक्ट के तहत company माना जाएगा, और इस एक्ट के तहत गठित की गई company भी company मानी जाएगी। ठीक, अब अगर दूसरे शब्दों में हम समझें company क्या है, तो फिर से एक नॉर्मल भाषा में समझने का प्रयास करते हैं। Company क्या है? Company एक आर्टिफिशियल पर्सन है, क्रिएटेड बाय लॉ, लॉ से क्रिएट की जाती है, इसकी सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, परपेचुअल सक्सेशन होता है। इसका मतलब है company बनी रहेगी, हमेशा के लिए बनी रहेगी, जब तक कि उस company को आप लिक्विडेट नहीं कर सकते, नहीं कर देते या समाप्त नहीं कर देते। ठीक है, और उसकी एक सामान्य मोहर होती है। तो company की विशेषताएँ उम्मीद है आपको समझ में आई होंगी, यानी company का अस्तित्व आपसे अलग होता है, ये बात अलग है company आपने क्रिएट की है वो अलग हो सकती है ये बात, लेकिन company का अस्तित्व अलग होता है। अब देखते हैं हम लोग company प्रकार, company के प्रकार कितने होते हैं। नॉर्मल प्रकार समझेंगे हम लोग, काइंड्स और क्लासिफिकेशन ऑफ company समझने की कोशिश करते हैं। तो company के कई प्रकार हो सकते हैं, ठीक है, कोई दवा company, कोई लोहा company, कोई कबाड़ी company, तो इस टाइप से वो अलग टाइप की company भी हो सकती हैं, लेकिन हम लोग जो नॉर्मल company होती हैं वो समझने की कोशिश करते हैं। तो company अधिनियम 2013 का संदर्भ लेते हुए हम बात करें तो company अधिनियम 2013 में, यानी 2013 वाले एक्ट में, Company एक्ट में, इसमें company को तीन बेसिक टाइप बताए गए हैं। Company कितने बेसिक टाइप बताए गए हैं? तीन। एक को कहते हैं ओपीसी यानी वन पर्सन company, यानी एक व्यक्ति company. दूसरी company है प्राइवेट company, निजी company. तीसरी company है पब्लिक company. ठीक है, अब देखते हैं कि वन पर्सन company क्या होती है, प्राइवेट company क्या होती है और पब्लिक company क्या होती है। ध्यान रखें, यहाँ पब्लिक company का मतलब उस company से नहीं है जिसे सरकार ने क्रिएट किया हो, आपने भी क्रिएट किया होगा तब भी वो पब्लिक company हो सकती है। ठीक है, ये बात ध्यान रखें। हम लोग समझेंगे कि पब, पब्लिक एंटरप्राइजेस क्या होता है और पब्लिक company क्या होती है। ठीक है, दो अलग अलग चीज़ हैं। Company के बेसिक तीन टाइप हैं Company एक्ट अधिनियम 2013 के अनुसार। नंबर एक वन पर्सन company, नंबर दो प्राइवेट company, नंबर तीन पब्लिक company. ठीक है, और पब्लिक company सरकार भी खोल सकती है, पब्लिक company आप भी खोल सकते हैं। वो पब्लिक कैसे होगी ये हम लोग बस चर्चा करने वाले हैं, ये सब आप समझने की कोशिश करें। पहले हम लोग देखते हैं कि वन पर्सन company क्या होती है।
वन पर्सन company एक ऐसी company है जिसमें सिर्फ एक ही मेंबर होता है। क्या होता है? एक ही मेंबर, यानी has only one person as a member, यानी एक मेंबर के रूप में वहाँ सिर्फ एक ही व्यक्ति होता है और ये प्राइवेट company के रूप में गठित की जाती है। ठीक है, यानी यदि आप company खोल रहे हैं तो बिल्कुल खोल सकते हैं, आप ही उसमें मेंबर होंगे, सिर्फ एक ही। ठीक है, और आपकी जो वो company होगी वो प्राइवेट company के रूप में गठित होगी, लेकिन यानी वन पर्सन company है अलग से प्रकार, लेकिन वो सिर्फ प्राइवेट company के रूप में ही गठित होती है। और क्या है कि आपकी company का जो टर्नओवर है, टर्नओवर का मतलब होता है टोटल खरीद बिक्री, या टोटल यानी सेलिंग और बाइंग। यानी जैसे मान लीजिए कि आप घी की या दूध की company चलाते हैं कोई, तो आपकी company ने कितना दूध खरीदा कितना बेचा, टोटल मिलाकर के जो बनता है उसे बोलते हैं टर्नओवर, यानी लेन देन जितना हुआ उसे बोलते हैं टर्नओवर। अब टर्नओवर मान लीजिए तुमने 200 करोड़ का कर लिया, या दो, इसमें क्या है 2 करोड़ है, ठीक है, यानी यदि आपकी company प्रतिवर्ष 2 करोड़ का टर्नओवर करती है, ठीक है, तब तक ही वो वन पर्सन company कहलाएगी। यदि आपकी company 2 करोड़ से अधिक का टर्नओवर कर लेती है, यानी खरीद बेच लेती है 2 करोड़ से ज़्यादा, तो उसे वन पर्सन company नहीं माना जाएगा। यानी वर्ष वन पर्सन company यानी एक व्यक्ति company होने के लिए दो शर्त हैं। पहली बात तो क्या है कि उसमें सिर्फ एक ही मेंबर होगा, एक ही व्यक्ति होगा मेंबर के रूप में। दूसरी बात यह है कि उसका जो टर्नओवर है वो should not exceed 2 crore, यानी 2 करोड़ से अधिक नहीं होना चाहिए। आप टर्नओवर को लाभ से ना तुलना करें, टर्नओवर और लाभ में अंतर है। जैसे मान लीजिए कि कोई व्यक्ति पूरी दुकान, पूरी दुकान चलाता है सुबह से शाम तक, वो सामान बेचता है एक्चुअल में मान लीजिए 1000 रुपये का, तो मुश्किल से 1000 रुपये का सामान बेचता है तो मुश्किल से वो 300 रुपये कमा पाएगा, क्योंकि एक्चुअल में जो उसने सामान बेचा है 1000 रुपये का, 700 तो उसकी खरीद चली गई होगी, तो उसका टर्नओवर तो 1000 रुपये हो गया, लेकिन उसका जो प्रॉफिट है वो 300 ही रहेगा। तो टर्नओवर आप इस तरीके से समझ सकते हैं। ठीक है, अब हम समझने की कोशिश करते हैं कि प्राइवेट company क्या होती है। ठीक, तो प्राइवेट company क्या है? प्राइवेट company वो company है जिसमें मेंबर्स की संख्या should not exceed 200, यानी 200 मेंबर से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, लेकिन कम से कम उसमें 2 मेंबर ज़रूर होने चाहिए। ध्यान रखें इस बात को, ठीक है। क्या कि जो प्राइवेट company होती है उस प्राइवेट company में एटलीस्ट 2 मेंबर होने चाहिए, but should not more than 200, लेकिन 200 से ज़्यादा मेंबर नहीं होना चाहिए। ठीक, अब हम लोग एक प्रोसेस समझते हैं। प्रोसेस क्या है, देखिए एक प्रोसेस समझने की कोशिश करना है। क्या, मान लीजिए कि आप कौन थे, आप राम थे, आपने एक कोई company बनानी थी, ठीक है, आप एक प्राइवेट company बना रहे हैं, ये सेकंड वाले टाइप की, ठीक। तो आपको क्या करना पड़ेगा, Company एक्ट 2013, यानी Company एक्ट 2013 के तहत गुजरना पड़ेगा अभी, क्योंकि यही एक्ट है अभी तो चर्चा में, ठीक है, इसी के तहत company बनती है। अब होगा क्या कि जहाँ आप company का रजिस्ट्रार कराने जाओगे, अपनी company का रजिस्ट्रेशन कराने जाओगे, वहाँ एक व्यक्ति आपको बैठा हुआ मिलेगा ऑफिस में, उसको बोलते हैं company रजिस्ट्रार। क्या बोलते हैं? Company रजिस्ट्रार, ठीक है। यानी आप थे राम, आप company बनाएंगे, आप company बना रहे हैं एक प्राइवेट company, और वो company बनेगी Company एक्ट 2013 के तहत, ठीक है। तो आपको company रजिस्ट्रार के ऑफिस जाना पड़ेगा। चलो आप ऑफिस चले गए, अब इस company रजिस्ट्रार के पास आप जाएंगे तो ये कहेगा हाँ भाई क्यों आए हो बताओ। तो आप क्या करोगे, आप एक मेमोरेंडम दोगे। क्या दोगे? मेमोरेंडम, यानी एक अपना ज्ञापन सौंपोगे कि ज्ञापन का मतलब, मेमोरेंडम का मतलब होता है आप जानकारी देंगे कि हम ये, ये करने जा रहे हैं साहब, ठीक। उसके साथ आप क्या दोगे, उसके साथ एक चीज़ और दोगे, उसे बोलते हैं ए ओ ए, यानी आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, ठीक है। ये यहाँ लिखा हुआ है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, यानी जब भी आप कोई company बनाने जाएंगे तो आप company रजिस्ट्रार के ऑफिस जाएंगे और उस ऑफिस में आप एक तो मेमोरेंडम सौंपेंगे उसको, और क्या सौंपेंगे उसके साथ साथ एक सौंपेंगे आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन यानी ए ओ ए, ये सौंपेंगे। और इस आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में ही लिखा रहेगा, क्या लिखा रहेगा यही तो देखना था, ये लिखा रहेगा कि आप शेयर जारी नहीं कर सकते, यानी कुल मिलाकर के जो प्राइवेट company होती हैं वो शेयर जारी नहीं कर सकती। शेयर क्या है जस्ट हम देखने वाले हैं बाद में, तब तक के लिए आप धैर्य रखें। यानी जो प्राइवेट company होती है वो शेयर जारी नहीं कर सकती है। And can't invite public to subscribe, और जनता से ऋण नहीं ले सकती है। कुल मिलाकर के यानी पब्लिक से ऋण नहीं ले सकती है। यानी पब्लिक company वो company होगी जो पब्लिक से ऋण ले सकती हो, और प्राइवेट company वो company है जो पब्लिक से ऋण नहीं ले सकती। जैसे मान लीजिए कि अगर जियो प्राइवेट company होती तो जियो मुझसे ऋण नहीं ले सकती थी, अगर जियो पब्लिक company है तो मुझसे ऋण ले सकती है। जैसे टाटा पब्लिक company है तो टाटा मुझसे ऋण ले सकती है, ठीक है। तो यहाँ पब्लिक और प्राइवेट का जो क्लासिफिकेशन है वो किस पे है कि आप पब्लिक से पैसा ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं। यदि आप ले पा रहे हैं that means you are public company. If you are not able to take the money या to raise the money from the public then you are the private company. Understand? आपको समझ में आया होगा इतना सा। लेकिन यहाँ हमको एक चीज़ और समझने की ज़रूरत है, वो क्या है कि सर बताइए फिर पब्लिक company और पब्लिक एंटरप्राइजेस में क्या अंतर है। तो देखो, पब्लिक company और पब्लिक एंटरप्राइजेस, आप समझें, जब आपसे कहा जाए कि पब्लिक company और पब्लिक एंटरप्राइजेस, तब तो लगभग एक ही होती हैं ये। लेकिन यदि आपसे कह दिया जाए पब्लिक सेक्टर सेक्टर जोड़ दिया जाए बीच में, ठीक है, या पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस कह दिया जाए या पब्लिक सेक्टर company कह दिया जाए, तब पब्लिक सेक्टर company सरकारी company कहलाती है। फिर से सुना एक चीज़ कि यदि कहीं लिखा हुआ है पब्लिक company तो इसका मतलब यह है कि ये company आप भी खोल सकते हो, यानी कोई प्राइवेट व्यक्ति भी खोल सकता है और सरकार भी खोल सकती, गवर्नमेंट भी खोल सकती है, ठीक है, वो पब्लिक company है। यहाँ पब्लिक company का मतलब यह है कि जो company जनता से पैसा ले सके। यदि किसी company में लिखा हुआ है कि पब्लिक सेक्टर company, ठीक है, इसका मतलब यह है कि ये निश्चित ही गवर्नमेंट की company होगी, निश्चित ही गवर्नमेंट की company होगी, ठीक है। तो पब्लिक company वो है जो पब्लिक से पैसा ले सकती हो, जबकि पब्लिक सेक्टर company गवर्नमेंट की company होती है, और पब्लिक सेक्टर company भी पब्लिक company हो सकती है, यानी गवर्नमेंट की company भी पब्लिक से पैसा ले सकती है। तो ये बात आप समझ गए होंगे, उम्मीद है। चलिए अब हम लोग पब्लिक company पर चर्चा करते हैं व्यापक तौर पर, ठीक है। पब्लिक company की एक खास बात है, क्या खास बात है? हम लोगों ने देखा कि जो ओपीसी था, यानी जो वन पर्सन company था, उसमें सिर्फ और सिर्फ क्या होना था, उसमें सिर्फ और सिर्फ होना ये था, ऊपर खिसक भाई, देखिए जो पब्लिक company है, जो ओपीसी था, वो ओपीसी खास बात थी कि उसमें एक मेंबर हो सकता था, ओपीसी में एक मेंबर, ठीक। जबकि प्राइवेट company में दो मेंबर न्यूनतम थे और 200 मैक्सिमम थे, यानी 200 से ज़्यादा नहीं हो सकते थे। लेकिन पब्लिक company में मस्ट हैव सेवन मेंबर, यानी सात सदस्यों का न्यूनतम होना आवश्यक है। यदि आपके पास आप एक company बना रहे हैं, पब्लिक टाइप की बनाना चाहते हैं और आपके पास सात मेंबर नहीं हैं, तो you are not able to form a company as public company, तो आप पब्लिक company के रूप में company बनाने के योग्य नहीं हैं। और जो प्राइवेट company थी उसमें मैक्सिमम लिमिट थी 200 मेंबर आप कर सकते थे, यानी company के सदस्य 200 हो सकते थे। लेकिन पब्लिक company में न्यूनतम सीमा तो है कि सात सदस्य होने चाहिए, लेकिन नो मैक्सिमम लिमिट, क्या है? नो मैक्सिमम लिमिट, आपके पास कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं है, आप करोड़ों व्यक्ति पब्लिक company में भर्ती कर सकते हो एज ए मेंबर, ठीक। और पब्लिक company की खास बात और क्या है कि it can का क्या कर सकती है, ये इशू कर सकती है। क्या इशू कर सकती है? शेयर, ठीक, in front of public and public can subscribe its security, और पब्लिक इन शेयर को खरीद सकती है या इसकी securities को, यानी सिक्योरिटी मतलब वही डेट सिक्योरिटी हो या फिर इक्विटी सिक्योरिटी हो या डेरिवेटिव सिक्योरिटी हो, कुछ भी हो, यानी पब्लिक उनको खरीद सकती है। अब देखते हैं फंड रेजिंग company कैसे कर सकती है।
ठीक है, अभी तक तो हम लोगों ने company समझा था। एक चीज़ और क्या कि company जो भी फंड रेजिंग करेगी वो capital market के एक हिस्से से कर पाती है, वो है प्राइमरी मार्केट। यानी जब company को पैसा लेना होगा तो company capital market के एक ही हिस्से प्राइमरी मार्केट से ले सकती है, सेकेंडरी मार्केट से नहीं ले सकती है। क्यों नहीं ले सकती है वो हम लोग बस चर्चा करने वाले हैं आगे। ठीक, चलिए अब देखते हैं आगे कैसे कि company जब जो फंड लेती है तो उसके तरीके क्या हैं, वो कैसे कैसे फंड ले सकती है। ठीक है, कैसे फंड लेती है। तो company के पास फंड लेने के दो तरीके हुए हैं मुख्य रूप से, दो उपकरण हैं। एक तो वो शेयर जारी करके और एक वो डेट इंस्ट्रूमेंट यानी डेट सिक्योरिटी जैसे कि बॉन्ड और डिबेंचर जारी करके। ठीक है, तो बॉन्ड और डिबेंचर हम लोग चर्चा करेंगे बाद में। इससे पहले कि हम लोग शेयर सर शेयर क्या होते हैं या शेयर उपकरण क्या होते हैं, शेयर से company कैसे पैसा कमा, मतलब कैसे पैसा ले सकती जनता से, वो हम लोग देखते हैं कि एक्चुअल में शेयर क्या है। तो चलिए देखने की कोशिश करते हैं कि शेयर क्या है। देखिए शेयर क्या है, जैसे मान लीजिए जब आप कोई company बनाते हैं तो company बनाते समय आप आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, जैसा अभी बताया था, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन देते हैं, ठीक है, मेमोरेंडम सौंपते हैं, साथ ही company का एक प्रोस्पेक्टस बनवाते हैं। प्रोस्पेक्टस वही है जो आप एडमिशन लेते समय कॉलेजों से आपको मिलता है, प्रोस्पेक्टस जिसमें जिस विवरण पुस्तिका बोलते हैं। तो company का एक मेमोरेंडम होता है, एक आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन होता है और एक company का प्रोस्पेक्टिव प्रोस्पेक्टस रहता है। इस प्रोस्पेक्टस में लिखा रहता है कि company एक्चुअल में company कितनी पूंजी के साथ बनी है। <clears throat> Sorry, जैसे मान लीजिए कि आपने company बनाई, आपने कितने रुपए की company बनाई, सौ रुपये की company बनाई। अब ये मत कहना सौ रुपये में company नहीं बनेगी, हम तो मान लेते हैं ना, गणना कठिन क्यों करें, सरल कर लेते हैं। सौ रुपये में हमने company बनाई, कितने रुपये में, सौ रुपये में। चलो भाई सौ रुपये में हमारी company बन गई। अब सौ रुपये में ये company बन गई, ठीक है। तो इस company के इस कैपिटल को हम लोग बोलते हैं ऑथराइज्ड कैपिटल, ए सी, अधिकृत पूंजी बोलते हैं, ठीक है। अब देखें तो ये कुल मिलाकर के अधिकृत पूंजी हुई, ऑथराइज्ड कैपिटल हुई। अब मान लीजिए कि उसे क्या चाहिए, अब इस सौ रुपये के कितने शेयर कर सकते हैं, इस सौ रुपये के बहुत शेयर हो सकते हैं, इस ऑथराइज्ड कैपिटल के काफ़ी शेयर हो सकते हैं। आप एक परसेंट का एक शेयर रखेंगे, मान लीजिए एक परसेंट का एक शेयर रखते हैं, तब तो इसके सौ शेयर हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर आपने क्या किया, आपने दस पैसे का एक शेयर रख लिया, तब तो इसके दस हज़ार शेयर हो जाएंगे, ठीक है। तो इस सौ रुपये को आप जितने शेयरों में बांट सकते हो बांट लो, बराबर बराबर हिस्से में होंगे वो। यानी शेयर क्या होती है? शेयर एक इंडिविजुअल यूनिट होती है, यानी अब उसे आप बांटना नहीं चाहेंगे, सबसे छोटी से छोटी इकाई समझेंगे। जैसे मान लीजिए कि <clears throat> हम इस गणना को और आसान करते हैं, कैसे? इस company की पूंजी को सौ से हटा के दस रुपये की company खोलते हैं हम, तो खोल लेते हैं, खोलने में क्या जा रहा है, मानना ही तो है, मान लो, ठीक है। यानी हमने दस रुपये की company खोली, अब इस दस रुपये के दस शेयर भी कर सकते हैं, दस रुपये के बीस शेयर भी कर सकते हैं, दस रुपये के सौ शेयर भी कर सकते हैं। तो वो जो हिस्से कहलाते हैं company की पूंजी के, कौन सी पूंजी के? ऑथराइज्ड कैपिटल के, यानी ऑथराइज्ड कैपिटल के हिस्से शेयर कहलाते हैं। शेयर माने हिस्सा ही तो होता है। तो शेयर क्या है? जैसे मान लीजिए मैं गणना के लिए अगर हम लोग इसे शॉर्ट में लें, गणना के लिए आसान समझें, तो इस दस रुपये के हम लोगों ने, यानी हमारी company की जो ऑथराइज्ड कैपिटल थी या अधिकृत पूंजी थी वो दस रुपये है। दस रुपये के हमने क्या किए, कुल मिलाकर के दस ही शेयर बनाए सिर्फ। चलो हमने दस शेयर बना लिए, ठीक है। तो इसका मतलब है कि एक शेयर की वैल्यू है दस परसेंट। कितनी वैल्यू है? दस परसेंट होगी ना एक शेयर की वैल्यू, ठीक, क्योंकि एक रुपये की एक रुपये की वैल्यू यहाँ कितनी है? दस परसेंट। तो एक रुपये या एक शेयर वैल्यू बराबर कितनी है? दस परसेंट, ठीक है। चलिए, इसको एक रुपये चाहिए बस। अब इस company वाले को, या आपने दस रुपये company बनाई, अब आपने क्या किया, आपको एक रुपया चाहिए, मतलब आप बड़ी कहीं दूसरा प्रोजेक्ट चलाने जा रहे हैं या company के कर्मचारियों की आपने सैलरी नहीं दे पाई, तो आपको एक रुपये चाहिए। तो आप क्या कहेंगे, देखो भाई कोई हमसे क्या कर ले, हम शेयर जारी कर रहे हैं और हमसे कोई शेयर खरीद लो, पैसे ले लो, और आप शेयर खरीदोगे ना तो आप क्या हो जाओगे, उस शेयर के ओनर हो जाओगे और उस company में आप शेयर होल्डर हो जाओगे। और जब शेयर होल्डर हो जाते हैं तो company में आपको दस परसेंट का मालिकाना हक मिल जाता है, ठीक है। यानी जो भी व्यक्ति शेयर को खरीदता है या शेयर को सब्सक्राइब करता है, इसका मतलब है कि वो company जितने परसेंट उसके पास शेयर हैं उतने परसेंट के बराबर वो व्यक्ति उस company में मालिक बन गया है, ठीक है। तो एक्चुअल में क्या हुआ, तो शेयर क्या है, शेयर कोई डेट सिक्योरिटी नहीं है, शेयर कोई डेट सिक्योरिटी नहीं है, क्योंकि company ने कर्ज नहीं लिया है, बल्कि company ने अपनी हिस्सेदारी बेच दी है। इसका मतलब शेयर गैर कर्ज वाली क्या है, गैर कर्ज वाले तरीके हैं पैसे कमाने के। अपनी हिस्सेदारी बेची ना, हिस्सेदारी आपने खरीदी है, आपने कोई उसे ऋण थोड़ी दिया है, आपने शेयर खरीदा है, आपकी company में हिस्सेदारी हो गई है। यदि company को प्रॉफिट होगा तो वो प्रॉफिट आपको भी आएगा, company को घाटा हुआ तो चपत आपको भी लगेगी, घबराओ नहीं, ठीक है। इसका मतलब है कि शेयर से आपको मालिकाना हक मिलता है उस company में। लेकिन शेयर के भी कई टाइप होते हैं, ठीक।
कौन कौन से टाइप होते हैं, उम्मीद आपको शेयर समझ में आया होगा। शेयर क्या है, company की जितनी कैपिटल होती है, ऑथराइज्ड कैपिटल, उसके कितने भी हिस्से कर लो वो बराबर बराबर इसे शेयर कहलाते हैं। अब उनको आप बेचना चाहो, ठीक है, तो बेच दो, तो जो लोग उनको खरीदेंगे वो शेयर होल्डर कहलाते हैं उस company में, या स्टॉक होल्डर कहलाते हैं, और उनको मालिकाना हक मिल जाता है। हाँ, मालिकाना हक मिल जाता है, ठीक है। और शेयर पर जो आपको रिटर्न मिलता है उसको हम लोग डिविडेंड बोलते हैं, क्योंकि शेयर में आप शेयर खरीद रहे हो, इसका मतलब आप इन्वेस्ट कर रहे हो ना, क्योंकि company को पैसा चाहिए, company को चाहिए तो company दारू पीने तो जाएगी ही नहीं, company कुछ ना कुछ नया प्रोजेक्ट चलाएगी ना, उत्पादन करेगी, इसका मतलब वो इन्वेस्टमेंट करेगी ना, और इन्वेस्टमेंट पर रिटर्न क्या कहलाता है, डिविडेंड। मतलब सॉरी, इन्वेस्टमेंट पर जो प्रॉफिट कहलाता है वो रिटर्न कहलाता है। और यहाँ जो आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं शेयर पर, जो शेयर पर जो इनकम होती है उसको डिविडेंड बोलते हैं, ठीक। चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं कि शेयर के टाइप कितने होते हैं। यानी जहाँ अब इन शेयरों की खरीद बिक्री होती होगी ना, उसी को तो कहेंगे लोग हम लोग शेयर मार्केट। हाँ, शेयर मार्केट उसी को कहेंगे। अब क्या है कि इन सारे शेयरों को एक साथ ले आओ, ठीक है, इन सारे शेयरों को इकट्ठा कर दो तो क्या हो जाएगा, शेयरों का स्टॉक हो जाएगा ना हमारे पास। तो बस यही हो जाता है, क्या हो जाता है, स्टॉक मार्केट। यानी जहाँ सारे शेयर एक साथ खरीदे बेचे जाते हों, यानी जितने भी शेयर हों, जैसे मान लीजिए ऐसे समझें कि एक ए नाम की company है, एक बी नाम की company है, एक सी नाम की company है। एक company ने अपने दस परसेंट शेयर मार्केट में बेच रखे हैं, बी ने पाँच परसेंट बेच रखे हैं, सी ने बीस परसेंट बेच रखे हैं, ठीक है। अब इन इनको बेच रखा है, ये तो बेचे जा चुके हैं, ठीक है। अब इन जैसे मान लीजिए दस परसेंट शेयर किसी और ने लिए थे, किसी ने अ ने लिए थे, मान लेते हैं पाँच परसेंट शेयर इस company के ब ने लिए थे, ठीक, और बीस परसेंट इस company के शेयर स ने लिए थे। लेकिन अब अब ये ए बी सी या अ ब सब बेचना चाहते हो अपने शेयर, बोला कह रहे भाई हमको नहीं, हमको पैसा चाहिए, हम आ, हमको नहीं चाहिए शेयर। तो ये company शेयर नहीं खरीदने वाली है अभी, ये शेयर ये किसी दूसरे व्यक्ति को बेच देंगे, ठीक है। तो जहाँ ये सारे के सारे शेयर आपस में बेचे जाते हैं वो कहलाती है वहाँ शेयर मार्केट या स्टॉक मार्केट, क्योंकि सभी company को शेयरों खरीद बिक्री व्यक्ति से व्यक्ति के बीच होगी। जस्ट हम और क्लैरिफाई करेंगे, अभी बस थोड़ा सा ध्यान रखिए। क्या टाइप्स ऑफ शेयर, शेयर दो प्रकार के होते हैं। Company एक्ट की धारा सेक्शन 43 यानी धारा 43 बताती है कि शेयर दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से हैं वो दो प्रकार? एक है प्रेफरेंशियल शेयर और एक है इक्विटी शेयर। प्रेफरेंशियल शेयर और इक्विटी शेयर। देखो, शेयर में निश्चित ही मालिकाना हक दोनों को मिलता है, चाहे आप प्रेफरेंशियल शेयर खरीद लो, चाहे आप इक्विटी शेयर खरीद लियो, आपको मालिकाना हक उस company में यानी ओनरशिप आपको जरूर मिलेगी, यानी ओनरशिप तो मिलेगी मिलेगी, डरना नहीं है, ठीक है।
हाँ, लेकिन यदि आप प्रेफरेंशियल शेयर खरीदते हो तो आपको फ़ायदा है। क्या फ़ायदा है कि जब भी company को लाभांश होगा, डिविडेंड प्राप्त होगा, तो company सबसे पहले आपको देगी। प्रेफरेंशियल शेयर वालों के लिए यही प्रेफरेंस है कि उनको डिविडेंड बांटते समय जब company लाभ बांटती है अपने शेयर होल्डर्स के बीच, शेयर होल्डर मतलब जो शेयरों को होल्ड करते हैं या शेयर जिन्हें खरीदे थे, ठीक है, यानी जब company लाभ में आती है और company लाभ को बांटती है तो लाभांश कहलाता है। लाभांश को इंग्लिश में डिविडेंड बोलते हैं। और जब इस डिविडेंड को company बांटती है तो उन लोगों को पहले देती है जिनके पास प्रेफरेंशियल शेयर हैं, उन लोगों को नहीं जिनके पास इक्विटी शेयर हैं। तो प्रेफरेंशियल शेयर इसीलिए प्रेफरेंशियल शेयर कहलाते हैं कि जब भी company डिविडेंड बांटेगी तो उनको प्रेफरेंस मिलेगी, ठीक। और क्या है कि company को घाटा हो चाहे फायदा, यानी लाभ अगर company को ना भी हो तब भी उनको एक फिक्स अमाउंट मिलता रहता है। यानी प्रेफरेंशियल शेयर में एक बात तो यह है कि company को लाभ होगा सबसे पहले आपको मिलेगा, यानी सबसे पहले गोस you, आपको जाएगा, ठीक। बाई चांस company को घाटा भी होगा तो हो जाने दो, कोई दिक्कत नहीं। क्यों? क्योंकि जब आप प्रेफरेंशियल शेयर खरीदते हैं तो उस पर पहले ही लिखा रहता है कि आपको इतने परसेंट डिविडेंड मिलेगा ही मिलेगा। मान लीजिए एक्स परसेंट मिलेगा तो आपको एक्स परसेंट लगातार मिलता रहेगा, चाहे company जाए घाटे में या गड्ढे में, मिलेगा। लेकिन जब company बेची जाएगी तब दिक्कत होगी, क्या होगा वो बाद में देखेंगे। और क्या है, जब company बेची जाएगी तब भी सबसे पहले आपके पैसे चुकाने का प्रयास किया जाएगा, क्योंकि आप प्रेफरेंस हासिल किए हुए हैं, ठीक है। तो प्रेफरेंशियल शेयर में हम लोगों ने क्या देखा, आपको प्रेफरेंस मिलेगी कब, जब company में डिविडेंड बांटा जाएगा, लाभांश बांटा जाएगा, तब आपको मिलेगा, आपको एक फिक्स अमाउंट मिलता रहेगा। जब company डूबेगी और जब company को फाइनली बेचा जा रहा होगा किसी के हाथों, तब भी पहले आपके शेयरों का रुपया में आपको मिलने की कोशिश की जाएगी। लेकिन एक दिक्कत है प्रेफरेंशियल शेयर के साथ। देखो, आपको ओनरशिप तो दोनों शेयर में मिलेगी, क्योंकि शेयर का मतलब ही हिस्सा होता है, ओनरशिप दोनों में मिलेगी। प्रेफरेंशियल शेयर में एक और दो तीन खास बात और हैं, कौन कौन सी, आपको डिविडेंड सबसे पहले मिलेगा, ठीक है, आपको फिक्स अमाउंट उसका डिविडेंड का मिलता रहेगा, चाहे company घाटे में जाए बाहर में जाए। उसके बाद जब company फाइनली अगर बाई चांस घाटे में चली गई और बेचने को बिल्कुल कगार पर है बंद होने की, तो उसे बेचना पड़ेगा ना, तो बेचेंगे तो रिपेमेंट भी आपको पहले किया जाएगा, यदि आपके पास क्या है प्रेफरेंशियल शेयर हैं तो। लेकिन इक्विटी शेयर हैं तो, तो ऐसा आपके साथ नहीं होने वाला। तो फिर इक्विटी शेयर तो कोई खरीदेगा ही नहीं, नहीं लोग खरीदते हैं फिर भी, क्यों खरीदते हैं, बस यही तो सोचना है। देखो क्यों खरीदेंगे लोग, लोग खरीदेंगे क्यों, क्योंकि लोग दादा बनना चाहते हैं। इक्विटी शेयर मतलब company ने जितने शेयर जारी किए मान लीजिए दस रुपये की कैपिटल थी, उसने बीस परसेंट के शेयर जारी किए, यानी मान लीजिए उसने दो शेयर जारी कर दिए दस रुपये वाले से, ठीक है, तो कितने भी शेयर हो सकते हैं। तो उसमें से जो शेयर प्रेफरेंशियल शेयर नहीं है तो वो इक्विटी शेयर कहलाते हैं। इक्विटी शेयर और प्रेफरेंशियल शेयर में एक अंतर क्या है, ओनरशिप आपको दोनों में मिलेगी, company के हिस्सेदार आप बन जाते हैं, डिविडेंड आपको मिलता है, लेकिन प्रेफरेंशियल शेयर होगा तो पहले मिलेगा। लेकिन एक बात है क्या कि जब company के मैनेजिंग काम हो रहे होंगे, प्रबंधन के काम हो रहे होंगे, company में कोई निर्णय लिया जाएगा, तो इक्विटी शेयर वालों को वोटिंग राइट मिलता है, आपको नहीं। आपकी दशा वही होगी जैसे कि पंचायत के चारों ओर कुत्ते बैठे रहते हैं, पूछते सिर्फ उन्हीं को हैं जो वोट डालते हैं, ठीक है, ऐसे समझ लीजिए। यानी आपको जब company में, जैसे मान लीजिए company को भारत से, भारत के अलावा, यानी भारत की company है, भारत के अलावा उसे ब्रिटेन में दूसरी फैक्ट्री खोलनी है, तो आपको नहीं पूछा जाएगा, आपकी कोई राय ही नहीं ली जाएगी, आप तो बस कमाओ और खाओ वाले इंसान हो, आपको कोई मतलब ही नहीं है। वोटिंग करने का अधिकार तो उन्हीं को होगा जिनके पास इक्विटी शेयर हैं, यानी वो उस company के निर्णय को प्रभावित कर सकते हैं, और company के अगर उनके पास इक्विटी शेयर हैं तो उस company को अपने शहर में खोल सकते हैं निर्णय के हिसाब से। अगर निर्णय कोई हो रहा है company नई खोलने का, या नया इंस्टॉलमेंट करना, सॉरी नया कहीं नई company स्थापित करनी है, नई फैक्ट्री बनानी है, तो अपने शहर में खोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास वोटिंग राइट है। वो उस वोटिंग राइट के बहाने कहेंगे भाई हम तो इधर वोट देंगे, या सबको उसने अपने कब्जे में कर लिया वोटिंग वालों को, तो क्या होगा, इक्विटी शेयर वाले पूरी company को तले में ले जा सकते हैं और उठा भी सकते हैं, उनसे बहुत फ़ायदा कमा सकते हैं। प्रेफरेंशियल शेयर वो हैं जो सेफ रास्ता चलना चाहते हैं, उनको कोई खतरा नहीं चाहिए मोल। इक्विटी शेयर में रिस्क ज़्यादा है तो प्रॉफिट भी ज़्यादा हो सकता है। Take more risk take more gain, ज़्यादा भी लो, ज़्यादा रिस्क लो, ज़्यादा बोलो। तो कुल मिला के हम लोगों ने अभी तक देखा कि शेयर क्या होता है, company क्या होती है, इक्विटी शेयर क्या है, प्रेफरेंशियल शेयर क्या है, company शेयर जारी करती है, financial market क्या है, financial market के पार्ट क्या हैं, financial instrument क्या हैं, ये सब चीज़ हम लोगों ने देखी। लेकिन company market से पैसा कैसे उठाएगी, ये चर्चा करेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।